और यहां का दूशा जो आंदोलन था ये कौन सा है मेव किसान आंदोलन कौन सा है ये मेव किसान आंदोलन अब देखो इस मेव किसान आंदोलन की अपन बात करेंगे देखिए मेव किसान आंदोलन की बात करें तो सबसे पहले अपन को ये समझना पढ़ेगा कि ये मेव कौन ह तो मेव के बारे में अपन जानते हैं कि ये ध्रम के आदार पर अगर बात करें तो ध्रम तो ये किसको मानते हैं इसलाम को मानते हैं ध्रम दो कौन से इनका इसलाम लेकिन आज भी इन मेव के जो रीती रिवाजों की अगर चर्शा करते हैं तो इनके रिती रिवाज हमारे हिंदू ध्रम की तरही है बिलकुल हमारे जो हिंदू ध्रम है ना हमारे जो हिंदू ध्रम के अपन मानते हैं तो हिंदू ध्रम की तरही ही इनके रिती रिवाज है नाम भी देख लो हमारे हिंदू जैसे यह है छितर कहां पहलू खहां यह कहां इस टाइब के ना मिलेंगे आपको मिलेंगे की नहीं मिलेंगे कोई है क्या उसे लिए इलाके का उधर का अरे अलवर मेव कहां पर हैं मेवात मी मेव कहां पर हैं मेवात मी हैं और मेवात में आपको मालम है अलवर की आठ तैसिल और बरतपुर की तीन तैसिल तो यह आठ अलवर की और तिन ब्रतपुर की इन 11 तैसलों में जो मेव जाती पाई जाती है और इस मेव जाती का बहुले वो छेतर है वो शीक अपन क्या बोलते हैं मेवात कहते हैं जो मेवातों का जो मेव है मेवातों में जो मुखे मेवात की मुखे जाती मेव है धरम के कुँ डो किया तो देखो अलवर बरत पूर और करोली उस जमाने में यह 3 रियासतें ऐसी थी अलवर बरत पूर कशल इन तीनों रियासति के अंदर रिचासत के दवारा जंगली स्वहरों को पाला जाता था, फियासत के दौरा इनको जंगली सुऊरूँ को पाला जाता था और जंगली सुऊरूँ को मारने पर भी पाबंदी थी, जंगली सुरूँ को मार भी नहीं सकते थे, आज देखो, जिसे नीलगाय है, निल गाय को मारने पर पाबंदी है चाहिए परसल को नुकसान पूंजा दे फिर भी आप उसको मार नहीं सकते मारते हैं तो उन्हें से तुप से आपके उपर केस दर्ज होगा और कम से कम तीन मैंने की जेल तो कम से कम आप जाओगे जाओगे होता है नहीं होता है ये तो नील गाय को देखो अपन नहीं मार सकते तो पैरा जरूर दे सकते हैं अपन लेकिन पसलों को देखो कितना रात बर जागना पड़ता है लोगों को ठीक है उसको पैरेदार रखने पड़ते हैं अपनों को जाती विसेश को ऐसा ही यहाँ पर अलवर, ब्रतपुर और करोली में जंगली सोरों को लेकर था ये जंगली सोरों को मारने पर पाबंदी लेकिन ये पसल को चटे कर जाते अब एक किसान के लिए तो भी है माई बाप कौन है? उसकी पसली है ना? अगर पसल इतनी मेहनत करता है और उशी को अगर जंगली सोरों कर जाए तो वो द्रम अरम सबको बूल जाता है उसका तो सबसे बड़ा द्रम और करम जो है वो उसकी पसल है है कि नहीं है? अपनी जानते हैं सबको पसल उनके सबसे बड़ा क्रम सबसे बड़ा द्रम एक किसान का वो ही है पसल और उसको अगर कोई नुकसान होता है न तो उसको अपने जैसे कोई बेटा सा मरता है न वेशा उसको दुख होता है कितना ही तो यहां के किसान बड़े दुखी थे तीनु रियास्तों के थे अलव कि पसल को क्या कर देते थे नश्ट और यहां पर जो मेव किसानों ने आंदोलन किया इस आंदोलन का मुख्यादार यह था काफी अनुने बिनाय काफी निवेदन किया लेकिन किशी भी परकार का इनके निवेदन को सब्सविकार ही नहीं किया अब निवेदन को सब्सविकार नहीं किया तो मरता क्या नहीं करता कि हम तो मरेंगे मरेंगे सामने वाले को भी लेकर मरेंगे तो 1926 से इन्होंने एक अलगी ही रास्ता अपना लिया में उने इन्होंने क्या क्या गुप्त रूप से गुप्त रूप से सुरों को मारना उन्होंने शुरू किया अब जैसे बिल्कुल साब मार कर उसको ऐसे दफनाते पता ही नहीं चलता है, बिल्कुल उसका जिंगालाला कर देते, ठीक है ना, अब उसको दफना दिया पता ही नहीं चले, अचानक स्वारों के संख्या में भी कमी, दीरे दीरे इनका साब जोस और भी बढ़ गया, और इन्हों नहीं कोई अगर लगान लेने के लिए पटवारी जी कानून गो वो भी इनके रियासत इनके इलाके में आता ना तो उनका भी जिंगा लाला करना शुरू कर दिया इतना खोब पैदा हो गया कि मेवों के इस इलाके के अंदर कोई सरकारी करमचारी आए ही नहीं आज भी देख ला राजस्तान के अंदर नब परतिसत बैसे चोरी होती हो सारी मेवात में जाती है हां 90% बैंसे चौरी जाती है मैंवात में बैंसे ही नहीं आपकी जो भी बाइक है बढ़ी जो भी आपकी गाड़ी जो चौो रहा होती है नहीं ऊसिधा कमर जाएगी मियृतं के पिरेगी गाँ ही रहें पुरी के पुरी गाम है ना वहाँ पर चले गए आपकी बहनते हैं कि मेरी फ्रीच है आप जानते हूं कहिंगे सवरों को माना साब सुरू कर दिया और देखते देखते अब इनके इतना इनके होसले बढ़ गए कि उन्हों साब जो सरकारी अधिकारी करमचारी आते उनके साथ भी वह ऐसा बरताव करने लग गए तो लाकिम आने से ड़ने लग गए और भी होसला अब जाए होगी अब इन् के घरों को भी लूटने लग गया और किसने भी इसका यह आता है रास्तान का एक मातर सामपरदाई किसान आंदोलन अलवर किसान आंदोलन यह कहेंगे अलवर मेव किसान आंदोलन एक मातर सामपरदाई को अगर कोई आंदोलन था ना वो आंदोलन यही था जिसमें मेव जो रूप दार्ण कर लेती है समस्या 1932 के अंदर देखो मुहमद हादी मुहमद हादी इस मुहमद हादी ने क्या क्या अंजुमन अल इस्लाम अंजुमन अल हादी इस्लाम एक संस्था किस्ता अपने की अंजुमन अल इस्लाम अब अन्जुमन अल्हादी इसलाम संस्ता की स्थापना की आदी चाहा हो ताटा दूसको अन्जुमन अल्हादी इसलाम नामक संस्ता की स्थापना की और इस संस्ता की स्थापना के बाद में तो ये आंदूलन और भी ज़्यादा सामपरदाए के हो गया कौन संस्ता के बाद में? अंजुमन उसको उले इसलाम नामग संस्ता पर कौन था? मुहमद हादी 1932 में स्तापना की आंदोलन और भी ज़यदे क्या हो जाता है अब इसमें सामपड़ाइक हो जाता है और उसको और ज़यदे जो गती मिलती है नाम वो मिलती है जब चोधरी यासीन खान यह गुरू गराम यानी गुडगाव का किसान नेता था का गाता है ये गुरु ग्राम वाल्डो आज कल पहले कहा था हाँ मेवी था मेव गुरु ग्राम का ही था मेव किसान नेता था चोधरी याशिन खा ये इस आंदोलन से जुड़ गया और इस आंदोलन का नेतरतों करने लग गया तो इसके नेतरतों में तो ये आंदोलन सो परस ने लग गए जब यह इंतहा हो गई तो ऐसे श्तिति में मेवाड यह अलवर महराजाद कुछ नहीं कर पाया लेकिन 1933 के अंदर अंग्रेज बटालियन जो अंग्रेज सेना है यह अंग्रेज सेना यहां पर आती है और अंग्रेज सेना चुन-चुन-चुन-चुन-चुन- पूरवक इस अंग्रेज सेना ने जो मेव किसानों का आंदोलन था इस आंदोलन को नोने समापते कर दिया अब इस आंदोलन के एक खाम यह थी कि यहां के सासक जो थे महाराजा जैसिंग यह महाराजा जैसिंग इस आंदोलन को समाल नहीं पाए अरे नियंतरन कर पाए गया नहीं कर पाई अंग्रेज इन्चे बड़े दुखी थी तो 1934 के अंदर महाराजा जैसिंग को तो यहां से निर्वाशित कर दिया यूरोप महाराजा जैसिंग को काँपर बेज दिया यूरोप और महाराजा जैसिंग के इस्तान पर इन्हों ने एक नए विक्ति को महाराजा बना है वो कौन था महाराजा तेज सिंग कौन मनता साब महाराजा तेज सिंग नए यहां के महाराजा बने अंग्रेज इनको बनाया वही 1336 उनके अंदर मर्तियों हो जाती जिसाफ जैसीं की दुमापर मर्तियों गई और यह का निया महाराजा तैज संह आजादी तक यही रहता है आजादी तक महाराजा तैज संह यहां किसा सके रहते हैं तृब यह था अलवर किसान अंडोलंग। योजना को ही अंजाम दिया जाता है तब ही तो जब पता चला ना किसाफ इसकी पुरी योजना तो गांदी जी को मानने के अलवर में बनी थी तो आपको मालम होगा जब मतसे संगा गठन हुआ था तो गठन से पहले ही अलवर का परशाषन के अंदर सरकार ने अपने हाथों म ले लिया था, अलवर का परसासन अपने हातों में ले लिया था, बरतपुर का बरजेंदर सिंग जी से अपना परसासन के अंदर सरकार ने अपने हातों में ले लिया था, इनोंने भी जो मेव आंडोलन हुआ था उसमें बड़ी संक्यम उसके छोटे बाई ने बड़ी संक्यम लोगों को मरुए था और सांपरदेख आंडोलन को और भी फhलाया था तो बरतपुर और अलवर दोनु को क्या कर लेता है मत्त सिंक्ता गठन होने से पहले ही के अंदर सरकार अपने नियंतरण के अंदर ले लेती है ओके किलियर आगे बास समझ में यह तो देखो आपका था अलवर किसाने आंदोलन चलो आज यह पढ़ेंगे और फिर अपने क्या करेंगे इसको लिखेंगे अभी